हर हर महादेव दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूटीब चैनल पर आज की वीडियो में हम सुनेंगे शिव महापुराण श्रीरूद्र सहिता तृत्य खंड का 26 वा अध्याई पार्वती को शिवजी से दूर रहने का आदेश पार्वती बोली हे जटा धारी मुनी मेरी सक्ही ने जो कुछ भी आपको बताया है वै बिल्कुल सत्य है मैंने मन, वानी और क्रिया से भगवान शिव को ही पती रूप में वरण किया है मैं जानती हूँ कि महादेव जी को पती रुप में प्राप्त करना बहुती दुरलब कारे है फिर भी मेरे रिदय में और मेरे ध्यान में सदैव ही उनका निवास है अता उनी की प्राप्ती के लिए ही मैंने इस तपस्या के कठिन मार्प को चुना है यह सब ब्रामन को बता कर देवी पारवती चुप हो गई उनकी बातों को सुनकर ब्रामन देवता बोले हे देवी अभी कुछ समय पूर तक मेरे मन में यह जानने की प्रबल इच्छा थी कि क्यों आप कठोर तपस्या कर रही है परन्तु देवी आपके मुख से यह सब सुनकर मेरी जिग्यासा पूरी तरह शांत हो गई है देवी आपके किये गए कारे के अनुरूप ही इसका परिणाम होगा परन्तु यदि यह तुमें सुख देता है तो यही करो यह कहकर ब्रामन जैसे ही जाने के लिए उठे वैसे ही देवी पार्वती उन्हें प्रणाम करके बोली हे विप्रवर आप कहां जा रहे हैं कृपया यहां कुछ देर और ठहर रिये और मेरे हित की बात कहिए देवी पार्वती के ये वजन सुनकर सादू का वीश धारन के वे भगवान शिव वही ठैर गए और बोले हे देवी यदि आप वाकई मुझे यहां रोप कर मुझे अपने हित की बात सुनना चाहती हैं तो मैं आपको वश्य ही समझाऊंगा जिससे आपको अपने हित का स्वयम ज्यान हो जाएगा देवी मैं स्वयम भी महादेम जी का भक्त हूँ इसलिए उन्हें अच्छी प्रकार से जानता हूँ जिन भगवान शिव को आप अपना पती बनाना चाहती हैं वे प्रभू शिव शंकर सदैव अपने बाग की खाल पहनते हैं और चादर के स्थान पर वे हाती की खाल ओडते हैं हाथ में भीक मांगने के लिए कटोरे के स्थान पर खोपड़ी का प्रयोग करते हैं सांपों के अनेक जुंड उनके शरीर पर सदा लिपते रहते हैं जहर को भी वी पानी की भाती पीते हैं उनके नेतर लाल रंग से भी अत्यंत डरावने लगते हैं उनका जन कब कहां और किस से हुआ ये आज तक भी कोई नहीं जानता वे घर गरस्ती के बंधनों से सदा ही दूर रहते हैं उनकी दस भुजाएं हैं विवेक कहां चला गया है प्रजापती दक्ष ने अपनी पुत्री सती को सिर्फ इसलिए ही अपने यग्ये में नहीं बुलाया क्योंकि वे कपालधारी भिक्षुक की भार्या हैं उन्होंने अपने यग्ये में शिफ्त के अतिरिक सभी देवताओं को भाग दिया इसी अपमान से क्रोधित होकर सती ने अपने प्राणों को त्याग दिया था देवी आप अत्यंत सुंदर एमस्त्रियों में रत्न स्वरूप हैं आपके पितागिरी राज हिमाल्य समस्त परवतों के राजा हैं फिर क्यों आप इस उग्र त कीचड क्यों मलना चाहती हैं सुर्य के तेज को छोड़ कर क्यों जुगनों की चमक पाना चाहती हैं सुंदर मुलायम वस्त्रों को त्याग कर क्यों चमडे के अपने शरीर को ढखना चाहती हैं क्यों राज महल को छोड़ कर वनों और जंगलों में बटकना चाहती हैं आपक तो यह है कि इस समय मुझे आपके साथ शिव जी का संबंध परस पर विरुद्ध दिखाई दे रहा है कहां आप और कहां महादेव जी आप चंदर मुखी हैं तो शिव जी पंच मुखी आपके नेतर कमल दल के समान है तो शिव जी के तीन नेतर सदैव क्रोधित दृष्टी की डालते हैं आपके केश अत्यंत सुन्दर है जो की काली गटाओं के समान प्रतीत होते हैं वही भवान शिव के सिर के जटा जूट के विशय में सभी जानते हैं आप सुन्दर कोमल साडी धारन करती हैं तो शिवजी कठोर हाती की खाल का उपयोग करते हैं। आप अपने शरीर पर चंदन का लेप करती हैं तो वे हमेशा अपने शरीर पर चीता की भस्म लगाए रखते हैं। आप अपनी शोबा बढ़ाने हेतु दिव्य आभुशन धारन करती हैं तो शिवजी के शरीर पर सदैव सर्फ लिपटते रहते हैं। कहां म्रदंग की मधुर ध्वनी, कहां डमरू की डग्मन। देवी पारवती, महदेव जी सदा भूतों की दी हुई बली को स्विकार करते हैं। आपका यह रूप इस योग्य नहीं है कि उन्हें अपना सर्वांग सोप दिया जाए। देवी, आप परम सुंदरी हैं, आपका यह अद्भुत और उत्तम रूप शिवजी के योग्य नहीं है। आप ही सोचे, यदि उनके पास धन होता, तो क्या वे इस तरह नंगे रहते। सवारी के नाम पर उनके पास एक पुराना बैल है। कन्या की लिए योग्य वर ढूमते समय, वर की जिन जिन मिशिष्टाओं और गुणों को देखा परका जाता है, शिवजी में वह कोई भी गुण मौजूद नहीं है। और तो और आपके प्रिये काम देव जी को भी उन्होंने अपनी क्रोधागनी से भस्न कर दिया था। साथ ही उस समय आपको छोड़ कर चले जाना आपका अनादर करना ही था। हे देवी, आपकी जात पात, उनकी जात पात और विद्या के बारे में भी सभी अनजान हैं। आपके और उनके रूप और सभी गुण अलग-अलग हैं, जो की परस पर एक दूसरे के विरोधी जान पढ़ते हैं। इसी कारण मुझे आपका और महादेव जी का संबंद रूचिकर नहीं लगता है। फिर भी, जो आपकी इच्छा हो वैसा ही करो। वैसे मैं तो यह सोचता हूँ कि आप असत ही और अपना मन हटा ले। यदि यह सब नहीं करना चाहती हैं तो आपकी इच्छा जो चाहा करो। अब मुझे और कुछ नहीं कहना है। उन ब्रामन मुनी की बातों को सुनकर देवी पार्वती बहुत दुखी हुई अपने प्राण प्रियत्र लोकनाथ शिव के विशय में कठोर शब्दों को सुनकर उन्हें बहुत बुरा लगा। वे मन ही मन क्रोधित हो गई। लेकिन मन ही मन यह भी सोच रही थी कि शिव के सौंदरे को स्थूल दृष्टी से देखना परकने का प्रयास करने वाले कैसे जान सकते हैं। संसारी व्यक्ती मंगल अमंगल को अपने सुख के साथ जोड़ कर देखता है। वे सत्य को कहां देख पाता है। इस तरह विवेक द्वारा अपने मन को समझा बुजा कर अपने को सैंत करते हुए देवी पार्वती कहने लगी। ओम नमस्षिवाय।